आज हम एहमदाबाद के लिए निकल गए तो फ्रेंड्स आज का टोटल दिश्टन्स है हमारा 451 किलोमेटर टोटल घंटे लेंगे साथ फ्रेंड्स वैसे तो हमारा प्लान अर्ली मौनिंग निकलने का था पर बच्चों का और अपना ब्रेकफास्ट बनाते बनाते हम थोड़ा लेट हो गए और उसके उपर हमारे तीनों फर बेबी साथ चलने के जित करने लगे चलिए आपको ले चलते हैं फ्लैश बैग में है कि अ क्पाए बच्च थे ऐसकता बर सर्व थे ज़ी आपको खॉड़ाई का तो अ ठाषेक उन्त्र pressed जोड़ा में का थ्ला हाई मौट़ाई यॡ़ाई वैसे अकेले हुमने जाना थोड़ा अजीब सा तो लग रहा था क्योंकि अभी तक हमने सारी वेकेशन्स फैमिली के साथ ही इंजॉई किये हैं बट इस बार हमने यह डिसाइड किया है कि हम पूरी तरह से वैन लाइफ को जीएंगे वैन लाइफ के अप्स एंड डाउन्स को देखेंगे और उसके एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करेंगे प्रेंड जब से यह फास्टेक शुरू हुआ है काम काफी एजी हो गया है आप एक बार रिन्यू कर दीजिए इसको एंड देन पूर रास्ते बर आपको चिंता करेंगे जरुत नहीं है कि आपने रोके टोल्टेक्स देना है प्रेंड पाली तर्न आया है अभी यहां से हम राइट लेंगे उसके बाद जो में प्लेसे आएंगे वह है पाली दन उसके बाद सिरोही सिरोही के बाद पालनपूर पालनपूर से महसाना होते वह हम लोग पहुचेंगे अधावार्थ इस पूरी जर्नी में हमने यह भी डिसाइड किया है कि हम कोई भी डिटेल्ड प्लानिंग नहीं करेंगे और ना ही किसी होटिल या रेस्ट्राण पर हम निर्भर रहेंगे परिंड्स परिंड्स प्रिख ले लिया है अप्रोक्सिमिटली एक सू अफारे किलो मेटर गी बाद प्रीटाइम होटेन टाइम में कुछ गरम चाए और नमकीन पराठे गा गी और मसाले लिनमान और मेथी अपराटा बाद को जासा है विए में रोड के साइड में खड़े और के चाय बनाने के लिए आज बच्चे साथ में नहीं है और सेमी साचनी के लिए बच्चे साथ में नहीं है और सेमी साचनी तो बहुत खाली खाली लेग रहा है फूरी गाड़ी खाली पड़ी है हमारी तो पुचाय होगी राठा हो गया चला है फिर इस चलो चलो भई अम्दाबाद के तरफ उब साचनी के लिए। किसी भी रोड़ जाए है तो किसी भी रोड़ जाए है जर्नी में हमेशा बीच बीच में ब्रेक्स लेना बहुत इंपोर्टन्ट है इन ब्रेक्स के दौरान सबसे इंपोर्टन्ट है टायर्स का प्रेशर चेक करते रहना रीसेंट्ली हमारे राजस्थान ट्रिप के दौरान हमारे साथ एक हाथसा होते होते रह गया हुआ यह कि गर्मी के मौसम में लगातार गाड़ी चलाते चलाते हमारी वैन का टायर गरम होकर फट गया वो तो भगवान का शुक्र था कि हम उस टाइम पेट्रोल पंप में डीजल भरवा रहे थे और हाइवे पर नहीं थे नहीं तो यह बहुत सीरियस इश्यू हो सकता था कुछ विटामेस ही हो जाया बहुत इंपोर्ट नेकिन रुटेशन मिलता रहे तो रहा डी हाइडर हो जाएगे गर्मी बहुत ज़्यादा आया संजना आएगन जेगे पन प्रिदू निटेश वार देशना देए अगंवार्स टूनल और राजयस्थान रोड कुछ ने काश्यूत रट कि इंट । विटी. उयवार्णी राजयस्ताली ना रहाणा पाणा पाणा बर दूत है बीज़ चला हुआ है यह नाम जो सामने लिखा हुआ हुआ है कुछ याद दिला रहा है कुछ बड़ा कॉमन नहीं में कुछ है पंडोरा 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 अवतार मुवी का बंजोरा आइलेंड तो गाड़ी का टैंक फोल हो गया है अब लंच कर लें भी पंडोरा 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 वेक वेक पंडोरा फ्रेंज जब तक हमारा लांच प्रिपेर होता है तब तक आप उस इलाके के ड्रोन शॉट्स को इंजॉई कीजिए तक रपको ऊसितन की रांग, स्थिष्टो उस्ज जब ख शσया ब।क घंके रांगे वे वे त ब्र्कारोन आद की निए किuciones की शुरी होता है वे ञांगे वे पि एंगे तक तो यह भई लंज के वेनियो हमारा यह है खुला ग्राउंड सामने पहाड़ बहुते भूप और अंदर बना है हमारा बटर प्लाव बटर प्लाव कर्ट बटर हैंड खीरा सेलेडर यास नू लेविश लंज सिंपल वरी पास्टो कुख एंट तेस्टी थेंक यू वेलकॉप इच्छी वड़की है तो मसाले वाला नमक और इधर दिखिये एको शुगर एको मीठा एको डंकिन जो जो बना हैंगे वैजिए टेस्टान प्लाव कर दिखिया है थी एको इस गुड़ सें स्टें वी 400 अमयाजन में बनेटी रूपीज का अब हम गुजरात में एंटर हो चुके हैं केम चो गुजरात पालनपूर सिटी है और यहां से यासवा स्ट्रेट जा रहा है एमदवार के लिए होपुरी साथ में इतल हम पौट ही जाएंगा इत्रबाद होटल केरवैन जलो फाइनली किसी नहीं भी सोचा अग केरवैन के नाव पे बोटी केरमा जाब रोट आई हैं विकॉस बहुत सारा कंस्ट्रक्शन रोट चल रहा है होफुली आने वाले टाइम में बहुत अच्छी रोट हो जाएंगी उसके साथ में मंदिर कितना अच्छा रग रहा है सुमे रखार। ओश्टार। झाहू जला इंग। कि में बहुतर बहुत्वम में में मैं यहां भी यह दिरंगा दिख जाता है तो मन में बहुत प्राउड फीलिंग आती है शाम होते होते हम पहुच गए एमदाबाद वैसे तो गुजरात की राजधानी है गांधी नदर पर दिल है एमदाबाद और यहीं हमको डिनर में इन्वाइट किया तीपक के बचपन के फ्रेंड ने तो आज की शाम दोस्ती के नाम प्रेंड्स ऐसे ही हसी मजाग बचपन की बातों को याद पर दोस्ती को याद रहाएं करते करते समय का पता ही नहीं चला तो अब टाइम है इस व्लॉग को खतम करने का आशा करते हैं कि आपको हमारे गुजरात सफर नामा का पहला दिन पसंद आया होगा इसलिए एक लाइक तो बनता है जल्द ही मुलाकात होगी एक नई जगा और नई लोगों के साथ तिल देन स्टे सेफ और स्टे हेल्दी